हेलो बच्चों, कक्षा आठ के विज्ञान विषय के अंतर्गत पाठ ध्वनि के दूसरे भाग में आपका स्वागत है। पिछले भाग में हमने सीखा ध्वनि कंपित वस्तुओं द्वारा उत्पन्न होती है। इस भाग में हम जानेंगे ध्वनि संचरण के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है, जैसे गैस, द्रव या ठोस। इसके साथ ही हम जानेंगे निर्वात किसे कहते हैं, हम ध्वनि को अपने कानों से सुनते कैसे हैं तथा कंपन का आयाम, आवर्तकाल तथा आवृत्ति क्या है। सबसे पहले हम चर्चा करेंगे क्या ध्वनि संचरण के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है। यदि एक मोबाइल को चित्रानुसार एक बोतल या बर्तन में रखते हैं और किसी दूसरे फ़ोन से कॉल करेंगे तो बजने वाली घंटी की ध्वनि हमें स्पष्ट रूप से सुनाई देती है। किंतु यदि हम बोतल के मुंह में निकास नली युक्त एक कॉर्क लगा देंगे, साथ ही निकास नली द्वारा वायु चूषक पंप के माध्यम से बर्तन या बोतल के अंदर की वायु को धीरे-धीरे निकालेंगे तो घंटी की ध्वनि धीरे-धीरे धीमी होती जाती है और जब बोतल की वायु लगभग निकल जाती है तब मोबाइल घंटी की ध्वनि भी लगभग सुनाई नहीं पड़ती है। अब यदि बोतल के मुंह से निकास नली युक्त कॉर्क को हटा देंगे तो मोबाइल घंटी की ध्वनि फिर से सुनाई पड़ने लगती है। इससे यह प्रमाणित होता है कि ध्वनि के एक स्थान से दूसरे स्थान जाने अथवा संचरण के लिए कोई माध्यम होना चाहिए। अब प्रश्न है, क्या होता है निर्वात? जब बोतल में से या किसी भी स्थान से वायु पूरी तरह निकाल दी जाती है तो कहा जाता है कि बोतल में या उस स्थान में निर्वात है। जब निर्वात होती है तो ध्वनि सुनाई नहीं देती है, अर्थात ध्वनि निर्वात में संचरित नहीं हो सकती। बच्चों, वायु चूषक पंप के माध्यम से हम निर्वात स्थापित कर सकते हैं। अब हम चर्चा करेंगे क्या ध्वनि का द्रव में संचरण संभव है? आइए इसे हम एक क्रियाकलाप की मदद से समझने का प्रयास करते हैं। एक बाल्टी अथवा टब लीजिए और इसे स्वच्छ जल से भरिए। एक हाथ में एक छोटी घंटी लीजिए तथा ध्वनि उत्पन्न करने के लिए इस घंटी को जल में हिलाइए और इस बात का ध्यान रखिए कि घंटी बाल्टी या टब की दीवारों को ना छुए। अपने कान को जल की सतह पर सावधानी पूर्वक रखिए, लेकिन जल आपके कान में प्रवेश ना करे, इसका आप विशेष ध्यान रखें। क्या आप घंटी की ध्वनि सुन पाते हैं?
आप देखेंगे कि आपको घंटी की ध्वनि सुनाई देती है। इससे पता चलता है कि ध्वनि का संचरण द्रवों में भी होता है। अब तो आप समझ गए होंगे कि व्हेल तथा डॉल्फिन जल के अंदर संदेशों का आदान प्रदान किस प्रकार कर पाते हैं। अन्य जल प्राणी भी जल के अंदर संदेशों का आदान प्रदान ठीक इसी प्रकार करते हैं। अब हम चर्चा करेंगे, क्या ध्वनि ठोसों में भी गमन कर सकती है? धातु की एक छड़ी लीजिए। चित्रानुसार इसके एक सिरे पर अपने कान को सटा कर रखिए तथा अपने मित्र को छड़ के दूसरे सिरे को धीरे से खरोंचने कहिए। क्या आपको खरोंचने की ध्वनि सुनाई देती है? आप देखेंगे कि एक सिरे पर खरोंचने की ध्वनि दूसरे सिरे पर सुनाई पड़ती है। अब हम एक लकड़ी के मेज का उपयोग करेंगे। लकड़ी के मेज के एक सिरे पर आप अपने कान रखिए तथा अपने मित्र को मेज के दूसरे सिरे को धीरे से खरोंचने कहिए। क्या आपको खरोंचने की ध्वनि सुनाई देती है? आप अनुभव करेंगे कि मेज के एक सिरे को खरोंचने की ध्वनि दूसरे सिरे से सुनाई देती है। इसका अर्थ है ध्वनि का संचरण लकड़ी में हो सकती है। आइए अब हम एक खिलौना टेलीफोन बनाने का प्रयास करते हैं। इसके लिए टीन के दो खाली डिब्बे लीजिए। डिब्बे के पेंदी में छेद कर दीजिए। अब एक डोरी के एक सिरे को एक डिब्बे के छेद में घुसाकर गांठ लगा लीजिए तथा डोरी के दूसरे सिरे को दूसरे डिब्बे के छेद में घुसाकर गांठ लगा दीजिए। अब एक डिब्बे को चित्र के अनुसार अपने कान में सटाएं तथा दूसरे डिब्बे से अपने मित्र को धीमे धीमे स्वर में बोलने को कहिए। क्या आप अपने मित्र की ध्वनि को सुन पाए? आप देखेंगे कि आप ध्वनि को सुन पाते हैं। इसका अर्थ है ध्वनि डोरियों में से भी संचरण कर सकती है। इन सभी क्रियाकलापों से हमने जाना कि ध्वनि का संचरण वायु, द्रव एवं ठोस तीनों माध्यमों में होता है। बच्चों, ध्वनि किसी भी माध्यम में सभी दिशाओं में संचरित हो सकती है। अब हम चर्चा करेंगे हम ध्वनि को अपने कानों से कैसे सुनते हैं।
कान के बाहरी भाग कीप या फनेल जैसी होती है। जब ध्वनि किसी ध्वनि स्रोत से कान में प्रवेश करती है तो यह नलिका से गुजरती है। नलिका के सिरे पर एक पतली झिल्ली मजबूती से तनित होती है। इन तनित झिल्ली को कर्णपटह या ईयर ड्रम कहते हैं। कर्णपटह एक मजबूत तनित झिल्ली होता है। ध्वनि के कंपन के कारण कर्णपटह कंपित होते हैं। कर्णपटह इन कंपनों को आंतरिक कर्ण में भेज देता है। आंतरिक कर्ण में एक प्रकार का द्रव तथा तंत्रिका कोशिका होते हैं, जिसका संबंध मस्तिष्क से रहता है। आंतरिक कर्ण में पहुंचे कंपनों से ये द्रव कंपन करने लगते हैं। द्रव में उत्पन्न कंपनों को तंत्रिका कोशिका संकेतों में परिवर्तित कर मस्तिष्क को भेज देता है। मस्तिष्क इन संकेतों को ध्वनि के रूप में परिवर्तित करता है, जिससे हम सुन पाते हैं। बच्चों, कानों में तीखी, कठोर एवं नुकीली वस्तु नहीं डालना चाहिए। ये कर्णपटह को क्षति पहुंचा सकते हैं तथा कर्णपटह क्षतिग्रस्त होने से बहरे भी हो सकते हैं। अब हम चर्चा करेंगे कंपन का आयाम, आवर्तकाल तथा आवृत्ति के बारे में। आप जानते हैं, किसी वस्तु की अपनी माध्य स्थिति के इधर-उधर या ऊपर नीचे होने वाली गति को कंपन कहते हैं। यह दोलन गति का एक उदाहरण है। कंपन का आयाम किसे कहते हैं? कंपन करती वस्तु के मध्य स्थिति से अधिकतम विस्थापन को आयाम कहते हैं। इसका एसआई मात्रक मीटर है। कंपन का आवर्तकाल। कंपन करती वस्तु को एक पूर्ण कंपन करने में लगे समय को आवर्तकाल कहते हैं। इसका एसआई मात्रक सेकंड है। कंपन की आवृत्ति। कंपन करती वस्तु द्वारा प्रति सेकंड पूर्ण कंपनों की संख्या को आवृत्ति कहते हैं। इसका एसआई मात्रक हर्ट्ज है तथा इसका संकेत है एच जेड। यदि कोई वस्तु एक सेकंड में 30 पूर्ण कंपन करती है तो इसकी आवृत्ति 30 हर्ट्ज होगी। आयाम तथा आवृत्ति किसी ध्वनि के दो महत्वपूर्ण गुण हैं। अगले भाग में हम जानेंगे प्रबलता तथा तारत्व, श्रव्य, पराश्रव्य तथा अश्रव्य ध्वनियाँ, शोर तथा संगीत किसे कहते हैं, ध्वनि प्रदूषण क्या है तथा शोर अथवा ध्वनि प्रदूषण से होने वाले नुकसान के बारे में।